हेलो दोस्तों, जैसा कि bpsc tre 2.0 का result आप सभी का जारी हो चुका है साइंस और मैथ वालों का। आप देख पा रहे होंगे कितनी तेज़ी से यह प्रोसेस चल रहा है। आठ दिनों में आपके एग्जाम के बाद जो है आठ दिनों में आपका result देखने को मिल गया। तो आप देख सकते हैं। दूसरी बात दोस्तों, यहाँ पे चाहे आप किसी भी विषय से आपने परीक्षा दी हो, सबसे पहले यही था कि 6 to 8 का जो है result जारी किया जाएगा, उसमें भी साइंस और मैथ वालों का। साइंस और मैथ वालों का क्यों? क्योंकि यहाँ पे भीड़ सबसे ज़्यादा थी और यहाँ पे बीएड डीएलएड अभ्यर्थी सभी थे और इसमें जो बच्चों का आ, एक तरह से देखेंगे तो एक सीट पर 12 बच्चे जो यहाँ पर थे। तो ये थी, इसका result आपने देख ही लिया। साथ ही साथ दोस्तों अब जो है जो अदर विषयों के अभ्यर्थी हैं 6 to 8 वाले, लैंग्वेज की बात कर लें, इंग्लिश इंग्लिश है जिनका या फिर हिंदी है जिनका, एसएसटी वाले हैं, उर्दू वाले हैं, संस्कृत वाले हैं, तो अब इनके मन में है कि हमारा result कब आएगा। तो दोस्तों देखिए, कल की ही नोटिस में बीपीएससी के जो चेयरमैन है उन्होंने साफ तौर पर बता दिया था कि 25 से पहले पहले आपके सभी रिजल्ट्स आ जाएंगे। और जैसा कि 6 to 8 का आ ही चुका है और ये जो है 80 तरह के result की बात की है, यानी कि आपका सभी सब्जेक्ट वाइज, चाहे 6 to 8 की बात कर लें, prt में तो ऐसा है नहीं कि सब्जेक्ट वाइज है, 9 to 10 में, 11 to 12 में सबका जो है सब्जेक्ट वाइज आएगा और धीरे धीरे करके ऐसे आएगा। तो आज जो है एसएसटी सामाजिक विज्ञान और लैंग्वेज वालों के चांस है, क्योंकि कल आपने देखा कि साइंस मैथ वालों का और कला संगीत प्रधानाध्यापक के result जो है कल जारी हो चुके हैं रात में। और आज जो है एसएसटी और लैंग्वेज वाले जो स्टूडेंट हैं वो लोग तैयार रहें देखने के लिए। और दोस्तों cut off की बात करें तो cut off आप सबकी हाई जाने वाली है, क्योंकि यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि cut off जैसा कि आपने साइंस और मैथ में देखा है तो उसमें जो एक तरह से लोग कह रहे थे कि 70 के आसपास जाएगा, 70-75 के आसपास जाएगा, लेकिन आपने देखा पेपर के अकॉर्डिंग लोग बोल रहे थे कि साइंस मैथ का पेपर टफ था तो इसका जो है cut off इतना ही रहने वाला है। लेकिन आप देख सकते हैं दोस्तों सीट कम है और पिछली बार अगर bpsc tre का देखें तो उसमें से जो बच्चे जिनका सिलेक्शन नहीं हो पाया था वो फिर से इसमें लगे, जिसकी वजह से cut off हाई आपको दिख रही है। तो ये सारी चीज़ें थी, जैसा कि मेल में 80 प्लस गया है और फीमेल का 69 प्लस गया है। सबसे पहला मुद्दा हम यहाँ पे आते हैं दोस्तों कि जो result आपका जारी हुआ है इसमें फीमेल कैंडिडेट 69 प्लस और मेल कैंडिडेट 80 प्लस cut off के ऊपर होने के बावजूद भी उनका लिस्ट में नाम क्यों नहीं है। इसका रीज़न है, उन्होंने यहाँ पे साफ बताया है, इस पे भी जो है हम लोग बात करने वाले हैं क्यों जो है आपका नंबर 69 प्लस और 80 प्लस होने के बाद भी जो है आपका लिस्ट में नाम क्यों नहीं है, ये सारी चीज़ें। दूसरी बात दोस्तों, वन जॉब वन result जो है संभव नहीं है, बीपीएससी के चेयरमैन द्वारा बताया गया, इस पर भी डिटेल हम लोग देखने वाले हैं। साथ ही साथ काउंसलिंग की जो डेट है आपका शेड्यूल जारी हो चुका है, 25 से आपकी काउंसलिंग स्टार्ट है। 26 को जो है 6 to 8 वालों की है, 27 को जो है 9 to 10 की है और 28 को 11 to 12 की, 30 को जो है प्राथमिक की, यानी सबसे लास्ट में प्राथमिक की है। इसके लिए आपको जो डरू, जो ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स है उसके लिए, उसके बारे में मैंने आप सभी को एक वीडियो के माध्यम से बताया, तो आप लोग जो है Wisdom Master चैनल पर जब आप विजिट करेंगे तो वीडियोस में आप देखेंगे सीरियल वाइज आपको सभी से रिलेटेड, सब कुछ से रिलेटेड आपको वीडियो मिल जाएगी, तो आप लोग वहाँ से देख सकते हैं। तो यहाँ पे हम लोग स्टार्ट करेंगे, इसके बारे में पूरी जानकारी लेंगे। और साथ ही साथ दोस्तों बहुत से ऐसे अभ्यर्थी हैं जिनको आजीवन जो है अब परीक्षा से रोक दिया गया है, इसके बारे में भी डिटेल में जानने वाले हैं। तो आप सब बने रहिएगा वीडियो के लास्ट तक बिना स्किप करे। दोस्तों नए चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि इसी तरह की ऑथेंटिक अपडेट आपको इस चैनल के माध्यम से, Wisdom Master चैनल के माध्यम से आपको टाइम पर मिलती रहे। और दोस्तों यहाँ जो भी आपको न्यूज़ मिलेगी ऑथेंटिक मिलेगी, ऑफिशियल मिलेगी, कहीं इधर उधर से कोई फेक चीज़ें आपको यहाँ से देखने को नहीं मिलेंगे, आप यहाँ से देख सकते हैं, मैच कर सकते हैं। तो यहाँ पे स्क्रीन पर दोस्तों आज की ये न्यूज़ जो है आप लोग देख पा रहे होंगे, शिक्षक नियुक्ति फेज टू आज आएगा मध्य विद्यालय के बचे विषयों का रिजल्ट। आप देख सकते हैं, यानी 6 to 8 का जो एसएसटी का था और जो एसएसटी के बच्चे हैं और जो लैंग्वेज वाले हिंदी, इंग्लिश, उर्दू, संस्कृत आपका जो भी होगा, आज जो है सबका रिजल्ट आएगा। वन जॉब वन रिजल्ट संभव नहीं आयोग। यहाँ पर देख सकते हैं पुनर्परीक्षा वाले विषयों का भी इसी माह आएगा रिजल्ट। यहाँ इसके बारे में पहले पढ़ लेते हैं, उसके बाद दोस्तों मैं आपको ये बताऊंगी कि जो बच्चे cut off के ऊपर हैं, उनके नंबर अच्छे हैं, फिर भी जो है उनका रिजल्ट में नाम क्यों नहीं है। तो यहाँ पे देख सकते हैं वन जॉब वन रिजल्ट की मांग को बीपीएससी अध्यक्ष अतुल प्रसाद ने यह कहकर खारिज कर दिया कि जिला और अलग अलग विभागों की वैकेंसी को चुनने की स्वतंत्रता के कारण सब मिलाकर इतने विकल्प बन जाते हैं कि दुनिया के सबसे तेज कंप्यूटर से भी वन जॉब वन रिजल्ट बनाने में बहुत लंबा समय लग जाएगा, लिहाजा हम मल्टीपल रिजल्ट देने के लिए मजबूर हैं। उनका कहना है कि उसमें जो है काफ़ी टाइम लगेगा और जिसकी वजह से और ये लोग रिजल्ट जल्दी देना चाहते हैं, ये भी काफ़ी अच्छी चीज़ें हैं दोस्तों, क्योंकि एग्ज़ाम के बाद जो है आठ ही दिन एक हफ्ते के अंदर रिजल्ट आ जाना बहुत ही अच्छी बात है। बच्चों को एक तरह से एग्ज़ाम देने के बाद जो है वेट नहीं करना पड़ा और ज्वाइनिंग भी आपकी बहुत जल्दी हो जाएगी, जनवरी में पूरा चांस है, जैसा कि काउंसलिंग आपके स्टार्ट ही है पच्चीस से। यहाँ पे देख पा रहे होंगे आयोग कार्यालय में शुक्रवार को बुलाई गई प्रेस वार्ता में प्रसाद ने कहा कि वेटिंग लिस्ट बनाने का राज्य सरकार में प्रावधान नहीं है, इसलिए हम उसे बना नहीं सकते हैं। एक बार रिजल्ट निकलने के बाद पूरक रिजल्ट निकलेगा या नहीं, यह संबंधित विभाग के निर्णय पर निर्भर करेगा। 25 तक सभी श्रेणियों का आएगा रिजल्ट। 25 दिसंबर तक मध्य विद्यालय के बचे विषयों के साथ साथ प्राथमिक, माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालय के शिक्षकों के अधिकतर विषयों के रिजल्ट प्रकाशित कर दिए जाएंगे। सभी विषयों के ओएमआर शीट की स्कैनिंग का काम पूरा कर लिया गया है और रिजल्ट निकालने के लिए अन्य जरूरी तैयारियां भी शुरू कर ली गई हैं। केवल कुछ विषयों में अंतिम आदर्श उत्तर का चयन बाकी है, जिसे पूरा कर उसके अनुरूप ओएमआर शीट का मूल्यांकन कर रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। आज से यह प्रक्रिया शुरू कर दी गई है और सभी विषयों का रिजल्ट क्रमिक रूप से अगले कुछ दिनों में निकाल दिया जाएगा। आगे उन्होंने यह भी कहा कि 18 दिसंबर को ली गई पुनर्परीक्षा वाले विषयों के रिजल्ट निकलने में कुछ देरी हो सकती है। आपका जो परीक्षा रद्द हुई थी जिनकी जिनका 18 को हुआ है, उसमें थोड़ा सा जो है देरी आपको देखने को मिल सकती है, क्योंकि ये सबसे अंत में ली गई। ऐसे में माध्यमिक शिक्षकों कक्षा नौ से दस के गणित विषय और पिछड़ा वर्ग के अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग के अंतर्गत मध्य विद्यालय कक्षा छह से आठ के भाषा हिंदी और अंग्रेजी विषय के शिक्षकों के रिजल्ट पच्चीस दिसंबर के बाद निकल सकते हैं।
यहाँ पे दिया गया है कक्षा छह से आठ की भाषा हिंदी और अंग्रेजी विषय के शिक्षकों के रिजल्ट 25 दिसंबर के बाद की बात की गई है, हिंदी और अंग्रेजी की। इनके दो प्रोविजनल आंसर की को जारी कर और आपत्ति का समय देकर उसका अंतिम आंसर की तैयार करने में समय लगेगा। मौके पर आयोग के सचिव रविभूषण और संयुक्त सचिव सत्यप्रकाश शर्मा भी उपस्थित थे। नब्बे रिजल्ट बनने हैं। आप देख सकते हैं अतुल ने बताया कि टी आर ई टू में कुल मिलाकर नब्बे रिजल्ट तैयार करने पड़ेंगे। इनमें शिक्षा विभाग के तिरसठ, एस सी एस टी कल्याण विभाग के दो और पिछड़ा अति पिछड़ा कल्याण विभाग के 25 रिजल्ट हैं। हर वर्ष अगस्त में होगी शिक्षक नियुक्तियां। यहाँ पे दोस्तों आप सभी के लिए गुड न्यूज़ है, जो अभ्यर्थी जिनका नंबर कम है या फिर यहाँ पे फेल दिख रहे हैं, उनका रिजल्ट में नाम नहीं है, दोस्तों आपके पास एक और मौका मिलने जा रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं अतुल ने कहा कि शिक्षा विभाग के साथ बैठक में तय हुआ कि हर वर्ष अगस्त में चौबीस, पच्चीस और छब्बीस अगस्त को शिक्षक नियुक्ति परीक्षा होगी। इसी तरह तीस सितंबर को संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा का पीटी और दिसंबर जनवरी में मुख्य परीक्षा होगी। यहाँ पे इनकी तरफ से बताया गया है कि हर साल अगस्त में होगी और लगभग यहाँ पे पचास हज़ार जो है वैकेंसी बताई जा रही है पचास हज़ार की, तो आप सभी के लिए बहुत अच्छा मौका है। दूसरा यहाँ पे दोस्तों आप देख पा रहे होंगे वन जॉब वन रिजल्ट को लेकर के आपके जो डाउट थे वो क्लियर हो गए होंगे। यहाँ पे चार सौ अट्ठानवे के cut off से थे अधिक पर चयन नहीं हुआ। उन बच्चों के क्यों चयन नहीं हुआ जिनके जो है cut off से अधिक नंबर थे, यानी फीमेल की बात करें सिक्सटी नाइन प्लस थे और मेल की बात करें तो एट्टी प्लस थे। cut off के ऊपर होने के बाद इनका चयन क्यों नहीं हुआ, तो यहाँ पे आप लोग जान लीजिए। रीज़न क्या था दोस्तों, जैसा पिछली बार अगर आपने देखा होगा कि रिजल्ट से पहले डीवी हुआ था, तो रिजल्ट से पहले डीवी हुआ था तो बहुत से अभ्यर्थी जो है डीवी से बाहर हो गए। किसी किसी का सीटेट में कुछ ना कुछ नंबर कम था, क्वालिफाइंग नहीं था सीटेट में, इस वजह से उनको बाहर कर दिया गया। बहुत से बच्चे जो है उसमें क्वालिफाइंग मार्क्स उनका नहीं था, इस वजह से बाहर हुए। ये सारी चीज़ें क्योंकि डीवी पहले हुई थी, इस वजह से रिजल्ट में ये सारी चीज़ें मेंशन की गई थी और उसमें बताया गया था कि इस वजह से ये सारी चीज़ें हुई हैं। लेकिन इस बार का जो रिजल्ट आया इसमें आपने देखा होगा कि डीवी अभी नहीं हुई है और पच्चीस से आपके स्टार्ट है, पहले आपका रिजल्ट आया। ये भी बहुत अच्छी बात है क्योंकि रिजल्ट आने से कन्फर्म हो जाती है चीज़ें कि किसका जो है उसमें आ, लिस्ट में नाम है किसका नहीं है। उसके बाद आप डीवी पहले, उस बार क्या था कि डीवी पहले हुआ था। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके बारे में क्या बताया गया। बीपीएससी अध्यक्ष ने यह भी कहा कि प्रथम चरण की शिक्षक नियुक्ति परीक्षा में चार सौ अट्ठानवे अभ्यर्थियों को cut off से अधिक अंक मिलने के बावजूद उनका चयन नहीं हुआ। इसकी वजह उनका क्वालिफाइंग अंक नहीं लाना है। उनकी तरफ से साफ बताया गया है दोस्तों कि इसका वजह जो है उनका क्वालिफाइंग अंक नहीं लाना है, इसी वजह से। उन्होंने अनारक्षित कैटेगरी में एक अभ्यर्थी का उल्लेख करते हुए कहा कि 120 अंकों में उसे न्यूनतम 48 अंक क्वालिफाई करने के लिए लाने थे, लेकिन उन्हें केवल तिरालीस अंक आया। यह अंक cut off अंक 39 से ऊपर था, लेकिन उनका चयन नहीं हुआ क्योंकि 39 अंक पर उस आरक्षित श्रेणी के अभ्यर्थी का सामान्य वर्ग में चयन हुआ है जिसका क्वालिफाइंग अंक 39 था। विदित हो कि सभी वर्गों के अभ्यर्थियों को पहले सामान्य वर्ग में लेने का प्रयास किया जाता है, जबकि उनका न्यूनतम क्वालिफाइंग अंक अलग-अलग है, जिसके कारण ऐसी स्थिति सामने आई। उन्होंने कहा कि दूसरे चरण के शिक्षक नियुक्ति में भी ऐसी स्थिति आ सकती है। तो आप देख सकते हैं ये सारी चीज़ें उनकी तरफ से बता दी गई हैं कि क्यों जो है आपका क्वालिफाई cut off के ऊपर नंबर होने के बाद भी जो है आप लिस्ट में नहीं है, आपका नाम वहाँ क्यों नहीं है, तो रीज़न इनकी तरफ से बताया गया है। दूसरा यहाँ पे देख सकते हैं पुनर् परीक्षा वाले विषयों की दूसरी प्रोविजनल आंसर की जारी। बीपीएससी ने पुनर्परीक्षा वाले विषयों की दूसरी प्रोविजनल आंसर की शुक्रवार को जारी कर दी है। विदित हो कि सीतामढ़ी के एक परीक्षा केंद्र पर माध्यमिक शिक्षकों कक्षा नौ से दस के गणित विषय और पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग के अंतर्गत मध्य विद्यालय कक्षा छह से आठ की भाषा, हिंदी और अंग्रेजी विषय के शिक्षकों की परीक्षा रद्द कर दी गई थी, जिसका एग्जाम एग्जाम जो है अठारह को हुआ था। इनमें जो है प्रोविजनल आंसर की और ये सारी चीज़ें लेके थोड़ा चल रहा था क्योंकि अभी कल लास्ट डेट थी, तो इनका जो रिजल्ट है वो थोड़ा लेट आएगा अट्ठारह वालों का। इस चीज़ को आपने यहाँ पे समझ लिया। दूसरा यहाँ पे देख पा रहे होंगे दोस्तों, ये न्यूज़ हर साल अगस्त में होगी शिक्षक बहाली, इसके बारे में मैंने बता दिया है। जो भी कैंडिडेट हैं उनको लग रहा है कि उनके कम नंबर है तो आप लोग अपनी तैयारी पूरी कर लीजिए। यहाँ पे जो आपका result आया है 6 to 8 का, यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, छब्बीस से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका स्टार्ट है 6 to 8 वालों का। शिक्षक भर्ती फेज टू कक्षा छः से आठ के गणित व विज्ञान में ग्यारह हज़ार तीन सौ उनसठ पास हुए हैं, यहाँ पे देख सकते हैं। इसमें प्रधानाध्यापक के लिए अड़तीस हुए सफल और जो है जिला का आवंटन भी इनका कर दिया गया है। प्रधानाध्यापक में टॉप थ्री पे देख पा रहे होंगे आप पुरुषोत्तम आनंद और सुधीर कुमार और माधवेंद्र चौधरी, इनके रोल नंबर दिए गए हैं। टॉप थ्री में जो है प्रधानाध्यापक में आप देख पा रहे होंगे। वहीं विज्ञान और गणित में टॉप थ्री में देख पा रहे होंगे सचिन कुमार मिश्रा, इनके रोल नंबर दिए गए हैं। अजय रस्तोगी ये हैं सेकंड पे और दीपक कुमार जो हैं ये टॉप थर्ड पे हैं। संगीत कला में आप देखेंगे तो बबली स्वराज जो है फर्स्ट पे है, रुचि कुमारी सेकंड पे है, सचिदानंद कुमार जो है ये थर्ड पे हैं। टॉप टॉप थ्री में जो है ये आप प्रधानाध्यापक गणित विज्ञान संगीत कला में आप देख पा रहे होंगे। दूसरा दोस्तों इससे रिलेटेड जो पूरी जानकारी दी गई है यहाँ पे देख पर, देख सकते हैं आप लोग, गणित और विज्ञान में cut off जो गई है, मेल की जो है अस्सी है, फीमेल की जो है सिक्सटी नाइन, ई डब्ल्यू एस की सेवेंटी फाइव गई है, ई डब्ल्यू एस महिला की बात करें तो तिरसठ गई है और पिछड़ा वर्ग पुरुष की सेवेंटी सिक्स गई है और पिछड़ा वर्ग महिला की सिक्सटी थ्री गई है। तो ये सारा cut off आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। दूसरे चरण की काउंसलिंग 26 दिसंबर से आपके स्टार्ट है और उसके लिए जो जरूरी डॉक्यूमेंट्स हैं वो आप लोग रेडी रखिए। जैसा कि फॉर्म फिल करते टाइम आपने अपलोड की होगी वो सारी चीज़ें, बाकी जो जो चाहिए आपको वो सब रेडी रखिएगा। और ख़ास तौर पर इन्होंने बताया है जो डीवी के लिए जो पूरी लिस्ट जारी हुई है, जो शेड्यूल जारी हुआ है, उसमें साफ तौर पर बताया गया है कि आपका जो आधार कार्ड है वो आपके मोबाइल नंबर से लिंक होना चाहिए, वही आप जो है मोबाइल नंबर आप वहाँ पर लेकर जाएंगे। ये चीज़ें हैं। दूसरा आपका पैन कार्ड भी साथ होना चाहिए, पासबुक भी साथ होना चाहिए, ये सारी चीज़ें। और आपके डॉक्यूमेंट्स पे वाटर मार्क ज़रूर होना चाहिए, अगर वहाँ पर वो चीज़ें नहीं दिखेंगी तो आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। यहाँ पे पहले चरण के सप्लीमेंट्री पूरक की काउंसलिंग 25 से है, इसके बारे में भी मैंने बताया। माध्यमिक शिक्षा निदेशक ने कहा अंतिम तारीख बाद में घोषित होगी। 28 दिसंबर को उच्च माध्यमिक विद्यालय कक्षा 11 से 12 तथा 30 दिसंबर को प्राथमिक विद्यालय कक्षा 1 से 5 के सभी विषयों की काउंसलिंग होगी। माध्यमिक शिक्षा निदेशक कन्हैया प्रसाद श्रीवास्तव के मुताबिक काउंसलिंग की अंतिम तारीख बाद में घोषित की जाएगी। इसके बारे में सब कुछ पूरा डिटेल दिया गया है दोस्तों, यहाँ पे एक बार इसको आप लोग समझ लीजिएगा। बीपीएससी ने शिक्षक भर्ती के दूसरे चरण में एक लाख बाईस हज़ार दो सौ छियासी पदों के लिए हुई परीक्षा का परिणाम जारी करना शुरू कर दिया है। ये उसी उसी से रिलेटेड है, आपके result से सॉरी आपके result से रिलेटेड। दूसरे को परीक्षा में बैठाने वाले अभ्यर्थियों पर आजीवन रोक, ये देख पा रहे होंगे। ये आज का आर्टिकल बीपीएससी ने कदाचार में लिप्त रहने वाले अभ्यर्थियों के खिलाफ बड़ा फैसला लिया है।
यहाँ पे देख सकते हैं, बिहार लोक सेवा आयोग ने कदाचार में लिप्त रहने वाले अभ्यर्थियों के खिलाफ बड़ा फैसला लिया है। स्कॉलर बैठाने वालों पर परीक्षा में शामिल होने पर आजीवन रोक लगा दी है। स्कॉलर पर भी आदेश लागू होगा। इससे पहले बीपीएससी ने कदाचार में लिप्त रहने वाले अभ्यर्थियों पर एक से पाँच साल का प्रतिबंध लगाया था। पिछली बार की ये बात करें तो इस बार जो है आप देख सकते हैं, आयोग के अध्यक्ष अतुल प्रसाद ने शुक्रवार को कहा कि वैसे अभ्यर्थी जो अपने बदले दूसरों को परीक्षा में बैठाते हैं उन पर बीपीएससी की ओर आयोजित किसी भी परीक्षा में शामिल होने पर आजीवन रोक रहेगी। बीपीएससी पहला आयोग ने जिसने इतना बड़ा फैसला लिया, बताया कि शिक्षक नियुक्त परीक्षा के दूसरे चरण में अब तक तीन दर्जन के करीब मुन्ना भाई पकड़े गए। तीन दर्जन आप समझ सकते हैं। इन सब पर कार्रवाई की जाएगी। गलत शिकायत करने वाले 450 अभ्यर्थियों पर कार्रवाई। अध्यक्ष ने स्पष्ट तौर पर कहा कि आयोग की छवि खराब होने और गलत शिकायत करने वाले अभ्यर्थियों पर भी कार्रवाई होगी। ऐसे अभ्यर्थियों पर कम से कम एक से पाँच साल का प्रतिबंध लगाया जाएगा। शिक्षक नियुक्ति परीक्षा के पहले चरण में कई तरह की गलती, शिकायतें व अफवाह फैलाए गए। जिन अभ्यर्थियों की ओर से गलत शिकायत की गई, सभी को नोटिस भेजा गया है। इन पर आयोग कड़ी कार्रवाई करने जा रहा है। ऐसे अभ्यर्थियों की संख्या 450 से अधिक है। अगर अभ्यर्थियों की शिकायत सही रहेगी तो आयोग उस पर विचार विमर्श के साथ सुधार भी करेगा। अध्यक्ष ने कहा, बीपीएससी की परीक्षा पेपर लीक गुजरने जमाने की बात हो गई है। तो देख सकते हैं ये कितना स्ट्रिक्ट माहौल चल रहा है सब कुछ ले करके, और बहुत अच्छी चीज़ें हैं ये सब कि जो बच्चे पढ़े लिखे रहते थे यहाँ पे जा कर के वो जो है पीछे रह जाते थे और कुछ जो है इस तरह की हरकतें करके आगे निकल जाते थे। मगर यहाँ पे ये सारी चीज़ें को अगर हम देखें तो बहुत अच्छा काम हो रहा है इन सारी चीज़ों को लेकर के कि जो अच्छे बच्चे हैं, जो पढ़ रहे हैं, जो मेहनत कर रहे हैं, वही यहाँ पर आगे जाने वाले हैं। तो ये सारी चीज़ें थी, इन सबको लेकर के रिजल्ट तैयार कर मैनुअल भी भी जाँच की, रात दिन दो शिफ्टों कर्मियों ने किया काम। आप देख सकते हैं रिजल्ट के साथ जो आपकी ओ एम आर शीट वगैरह है उसको जो एक मशीन के द्वारा जो है जाँच की जाती है, लेकिन मैनुअली भी जाँच की गई है दोनों तरह से। आठ दिनों में रिजल्ट जारी का रिकॉर्ड बनाया। तो ये सारी चीज़ें थी दोस्तों, इससे रिलेटेड पूरी जानकारी मैंने दे ही दी है। काउंसलिंग के समय जरूरी प्रमाण पत्र लेकर के जाएं। cut off के बारे में मैंने बता ही दिया है। तो ये थी इससे रिलेटेड पूरी जानकारी। बाकी अब जो है आपके मन में कोई डाउट होगा तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर दोस्तों। आप लोग नए चैनल पर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि इसी तरह की ऑथेंटिक अपडेट आप तक टाइम पर मिलती रहे। Thank you.